क्वेश्चन है, एक त्रिभुज ABC में D और E BC पर एक ऐसे बिंदु है, AD हमें दिया गया है, AC के इक्वल है, AE के इक्वल है और BAD जो है CAE के इक्वल है। यदि AB बराबर टू पी प्लस थ्री दिया गया है, BD बराबर टू पी, AC बराबर थ्री क्यू माइनस वन, C बराबर q, तो P प्लस q का मान आपको ज्ञात करना है। कैसे करेंगे देखिए, सबसे पहले यहाँ पर जो इसका फिगर होता है वो हम यहाँ से ड्रॉ करेंगे। हमें बोला गया है एक ट्रायंगल है, एक यहाँ पर हमें ट्रायंगल दिया गया है, ठीक है। इस ट्रायंगल में दो पॉइंट दिए गए हैं, एक पॉइंट क्या है आपका D है और एक पॉइंट E है जो कि BC पर है। इसका नामकरण मैं करता हूँ, ये है कितना आपका BC, B और ये C और ये कितना आपका A। दो पॉइंट है, मैं उसको भी ड्रॉ करता हूँ। एक पॉइंट आपका ये है, ठीक है, दूसरा पॉइंट आपका क्या कौन सा है, ये है। दो पॉइंट है, एक पॉइंट कौन सा है D है, एक पॉइंट कौन सा है आपका E है। इतना तक बातें समझ में आ रही है। अब यहाँ से देखिए, हमें AB बराबर कितना दिया गया है और साथ ही में AD जो है AE के इक्वल है, यानी कि ये जो भुजा है ये और ये जो भुजा आपस में क्या है इक्वल है। BAD जो है CAE के इक्वल है, यानी कि जो ये एंगल आपको दिखाई दे रहा है ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक एंगल, ये एंगल, ये एंगल क्या है, इस एंगल के इक्वल है, इस एंगल के क्या है आपका इक्वल है। क्वेश्चन में दिया गया है, आप देख लो। BAD जो है CAE के इक्वल है, CAE और BAD। अब देखो AB बराबर हमें कितना दिया गया है, टू पी प्लस थ्री दिया गया है। BD बराबर कितना दिया गया है, B और D बराबर टू पी दिया गया है, यहाँ बराबर टू पी दिया गया है। और AC बराबर कितना दिया गया है, थ्री क्यू माइनस का वन, थ्री क्यू माइनस का वन ए सी बराबर दिया गया है। C हमें q दिया गया है, हमें पूछा क्या गया है, P प्लस q का वैल्यू हमें पूछा गया है। ओके, एक चीज आप यहाँ से समझो, अगर इस वाले एंगल को मैं क्या करूँ, थीटा मानूं, तो ये एंगल भी क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। इतना तक बात आपको समझ में आ रही है। दूसरा चीज आप यहाँ से ये देख सकते हो कि अगर ये साइड और ये साइड आपस में इक्वल है, अगर इस ट्रायंगल के लिए B A B D triangle के लिए ए और ए सी ई ट्रायंगल में क्या है, ये जो साइड है आपको दिखाई दे रहा है, जो ब्लू कलर का जो साइड है, ये दोनों में क्या है, कॉमन हो रहा है और इक्वल हो रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं इस एंगल को, इस एंगल को बीटा मानूंगा तो ये एंगल भी कितना होगा, बीटा हो जाएगा। ओके, अगर ये एंगल बीटा है तो आपको मालूम होगा कि ये, ये जो एंगल बीटा है ये कितना इसका इंटीरियर एंगल है और इसके लिए ई के लिए एक्सटीरियर एंगल कौन सा होगा, ये एंगल होगा। तो ये एंगल कितना हो जाएगा, 180 माइनस का बीटा हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पर भी वही हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, 180 माइनस का बीटा हो जाएगा। ओके, अगर मैं आपसे ये पूछूं, देखो अगर मैं आपसे ये पूछूं एंगल ए त्रिभुज ए बी डी, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ त्रिभुज ए बी डी कॉन्ग्रुएंट होंगे किसके, ए ई सी के, ए ई सी के। कैसे कॉन्ग्रुएंट होंगे आप यहाँ से देखो, A B, A B D में ये क्या है आपका थीटा है, ए बी डी में क्या है थीटा है, ये एंगल थीटा है, यहाँ पर भी देखो ये एंगल थीटा हो रहा है। एंगल डी की हम बात करें इसी त्रिभुज में, इस, इस वाले त्रिभुज में ये क्या है एक सौ अस्सी माइनस बीटा है, और इस त्रिभुज में हम बात करें इस त्रिभुज में यहाँ पर भी एक सौ अस्सी माइनस थीटा है, और ये साइड और ये साइड दोनों में क्या है कॉमन हो रही है, यानी कि ये किससे कॉन्ग्रुएंस होगा, ए एस ए से कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अब यहाँ से देखो अगर ये चीज़ कॉन्ग्रुएंस हो गई तो अब यहाँ से जो थीटा के सामने वाली वैल्यू होगी इसमें वो क्या है, थीटा के सामने वाली वैल्यू टू पी है, और तो इस एंगल में देखेंगे थीटा के सामने वाली वैल्यू कौन सा है, क्यू है, टू पी बराबर क्या हो जाएगा, क्यू हो जाएगा। ओके, सिमिलरली अगर यहाँ से देखें 180 माइनस बीटा के सामने वाली वैल्यू कौन सी है, 180 माइनस बीटा के सामने वाली वैल्यू मैं यहाँ पर लिखता हूँ टू पी प्लस थ्री है, और इस एंगल में मैं देखूँ, सॉरी इस त्रिभुज में देखूँ ए ई सी में 180 माइनस बीटा के सामने कौन से है, थ्री क्यू माइनस का वन। अब इसको हम सॉल्व कर देते हैं, टू पी प्लस थ्री, अब देखो टू पी की जगह पे हमें क्या लिख सकते हैं, क्यू लिख सकते हैं, क्यों, क्यों हमें बोला गया है टू पी प्लस थ्री, यहाँ पर देखो टू पी बराबर क्यू हमें यहाँ पर दिया गया है, तो टू पी के स्थान पर अगर हमें क्यू यहाँ से लिख दूँ क्यू प्लस थ्री, तो ये कितना हो जाएगा थ्री क्यू माइनस का वन। अब देखो थ्री क्यू माइनस का वन को अगर हम इधर लाएंगे तो ये क्या हो जाएगा टू यानी कि माइनस हो जाएगा, यानी कि टू क्यू इक्वल्स टू ये कितना हो जाएगा, इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस का, सॉरी माइनस का फोर होगा और माइनस माइनस क्या होगा कैंसिल आउट हो जाएगा। इतना तक आपको समझ में आ रहा होगा, फोर हो जाएगा। और यहाँ से क्यू की वैल्यू कितनी निकल कर आ जाएगी, टू निकल कर आ जाएगी। क्यू की वैल्यू कितनी निकल कर आ जाएगी, टू निकल कर आ जाएगी। अब इस क्यू की वैल्यू को हम क्या करेंगे, इस वाले इक्वेशन में क्या करेंगे पुट कर देंगे। जब इस वाले इक्वेशन में करेंगे टू पी बराबर क्यू की जगह पे हम क्या रखेंगे, दो रखेंगे। यहाँ से पी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी। हमसे पूछा गया कि पी प्लस क्यू, पी कितना है वन है, क्यू कितना है दो है, यानी कि एक प्लस दो करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका तीन। तो तीन जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।